दौरजले के बेटमा में चल रही श्रीमत भागवत कथा के दूसरे दिन कथा वाचक पंडित जितेंद्र पार्थक पाल का अक्रियावाले ने कहा कि जो मनुष्य जीते जी श्रीमत भागवत कथा का श्रवर्ण करता है उसको धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष की प्राफ्टी होती भागवत ग्याता पंडित जितेंद्र पार्थक ने 108 भागवत कथा का निशल कस्तंकल पलिया है जिसमें उनकी 60 कथा हो चुकी है कथा के दौरान उन्होंने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि मनुष्य मृतक आत्मा विवम अपने पूर्वजों के निमित पित्र दोश के निवारन के लिए कथा कायुजन करता है तो समस्त पित्रों को मोक्ष मिलता है श्रिमत भागवत गरंथ पंचम वेध है सर्वप्रथम भगवान नारायन ने चार्श लोकों के रूप में ब्रह्मा को भागवत का ग्यान दिया ब्रह्मा ने देवश रिशी नारत को चार्श लोकों में भागवत का ग्यान दिया और नारत ने वेधव्यासी को इस अवसर पर पंडिक धनालाल जी पुजारी रमिश बैरागी बरजे सिंग पतेल ने व्यास पीठ का पूजन किया